आज के वीडियो में हम बात करेंगे एवेन्यू सुपरमार्ट डीमार्ट के Q4 के रिज़ल्ट के बारे में। Q4 का रिज़ल्ट आ गया है। उससे पहले बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए। आज शाम को डिक्सन टेक्नोलॉजी के ऊपर डिटेल एनालिसिस वीडियो आने वाला है, फंडामेंटल प्लस टेक्निकल, 20 मिनट से ज़्यादा का वीडियो होने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, फ्री है। डिविडेंड एज सच तो कुछ दिख नहीं रहा है, तो I guess declare DMart जल्दी से डिविडेंड डिक्लेयर करता भी नहीं है, आज तक शायद किया भी नहीं है। तो बात करें फिगर्स की, तो जो भी फिगर्स होंगे सब आपको रुपीज़ इन करोड़ में आते हुए देखने को मिलने वाले। टोटल इनकम की बात करें तो 7,355 करोड़, लास्ट क्वार्टर 7,400 करोड़ था, तो उससे एक डिप आता हुआ देखने को मिला है। प्रीवियस ईयर से अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा बढ़ता हुआ देखने को मिला है। सालाना बेसिस पर चेक करोगे तो अभी भी गिरावट आती हुई देखने को मिल रही है, जबकि ये साल सबसे बेस्ट साल होना चाहिए था एफएमसीजी के हिसाब से, लेकिन डीमार्ट खाली एफएमसीजी पे भी ध्यान नहीं देता है, बाकी सारे प्रोडक्ट्स पे भी ध्यान देता है। उसके अलावा बात करें हम टोटल एक्सपेंस की, तो 6,700 करोड़ का एक्सपेंस हुआ है, जबकि लास्ट क्वार्टर 6,850 का था। तो एक्सपेंस में थोड़ा सा कटौती आया है, लेकिन अगर आप year on year basis check करोगे तो एज सच कोई नहीं है, फ्लैट आते हुए देखने को मिल रहे हैं। नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की अगर हम बात करें कि नेट कंपनी को प्रॉफिट कितना हुआ है, तो कंपनी को जो नेट प्रॉफिट हुआ है वो हुआ है 434 करोड़ का। प्रीवियस क्वार्टर 470 करोड़ का था और last year same quarter 280 crore का था। तो लास्ट ईयर से तो ऑलमोस्ट डबल हो गया है, ऑलमोस्ट मैं कह रहा हूँ, एक्चुअली में डबल नहीं हुआ है, लेकिन प्रीवियस क्वार्टर से थोड़ी गिरावट आती हुई देखने को मिल रही है। और सालाना बेसिस पे भी चेक करोगे तो 1349 का जो प्रॉफिट था लास्ट ईयर, उससे कम प्रॉफिट आया है 1165 करोड़ का। ईपीएस से भी आपको पता चल जाएगा six thousand seven, six point seven one का है, प्रीवियस क्वार्टर 7.26 का था, last year same quarter 4.9 का था। तो वहाँ से तो बढ़त आई है, लेकिन immediate quarter on quarter basis गिरा है। सालाना बेसिस पे भी आपको एक डिप आता हुआ देखने को मिला है। ओवरऑल शेयर की बात करूँ तो डिस्क्लोजर जो दूँ, मेरे पास ये share as on recording date ना ही मेरे पोर्टफोलियो में है, म्यूचुअल फंड वाले पोर्टफोलियो में हो सकता है, लेकिन डायरेक्ट मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है। और जो भी मैं दे रहा हूँ ये मेरा ओपिनियन है, इस तरह मेरे और मैं और मेरा चैनल रिस्पॉन्सिबल नहीं है आपका कोई भी प्रॉफिट या लॉस के लिए। शेयर ओवरऑल अच्छा है, थोड़ा हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड करता है। अगर इसका पी देखोगे तो 195 का है, और अब तो पी और बढ़ गया होगा क्योंकि ईपीएस गिर गया है, तो अब तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो और बढ़ गया होगा। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप देखना चाहोगे अच्छा है, इनके पास असेट काफ़ी अच्छी रहती है क्योंकि ये जब भी स्टोर खोलते हैं डायरेक्ट खरीद लेते हैं वो जगह को, लीज पे नहीं लेते, तो ये एक थोड़ा प्लस पॉइंट है। ओवरऑल इस शेयर की वैल्यू 3300 के आसपास आ सकती है आने वाले एक साल के अंदर, 6 महीने से एक साल के अंदर। और अगर कोई 2 साल के लिए होल्ड करता है तो 4000 रुपीज़ आ सकता है। कंडीशन एक ही है कि लॉकडाउन खुल जावे, डीमार्ट के अंदर फुल फ्लेज वापस भीड़ आनी शुरू हो जावे, क्योंकि खाली डीमार्ट खाने के प्रोडक्ट नहीं बेचता है, वो यूटेंसिल्स है, कपड़े हैं, ये सब भी बेचते हैं, तो वो सब असेंशियल में नहीं आता है, इसके लिए वो सब का बिक्री अभी हो नहीं रही है। तो एक बार अगर डीमार्ट खुल जाता है और साथ ही साथ शायद अगर डीमार्ट थोड़ा ऑनलाइन पे ध्यान देवे तो I guess इनका रेवेन्यू बढ़ सकता है। डीमार्ट ऑनलाइन बहुत बहुत जगह है ही नहीं, और जिधर है उधर उनकी सर्विस उतनी अच्छी नहीं है। मेरे इधर है लेकिन ऑनलाइन सर्विस बिल्कुल भी अच्छी नहीं है इनकी। तो थोड़ा अगर ऑनलाइन में ध्यान देता है, थोड़ा और अगर मेहनत करता है, लॉकडाउन खुल जाता है तो फोर थाउजेंड आ सकता है आने वाले दो साल के अंदर, अगर रिजल्ट इंप्रूव होते हैं तो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।